डियर पार्टनर, आज हम सीखेंगे कैसे हमें RF Module का कनेक्शन हमारे चाइम के साथ में करना है। सबसे पहले हमें कस्टमर एंड पे जाके हमें कंफर्म करना है हमारा चाइम वर्किंग हो। इसके लिए हमें बेल स्विच को प्रेस करना है। प्रेस करके कंफर्म कर लेना है कि हमारा चाइम वर्किंग है। अब सबसे पहले मैं चाइम एंड पे जाऊंगा। चाइम एंड पे जाने के बाद में मैं उसके वायर्स को चेक करूंगा, वो कुछ इस प्रकार कनेक्टेड रहेंगे। अब मुझे इन दोनों को अलग करना है। मैं अलग करूंगा। अलग करने के बाद में हम लोगों को अपने RF Module को पिक करना है। पिक करने के बाद इनके दो वायर्स को बेल चाइम के एक एक वायर के साथ कनेक्ट करना है, कुछ इस प्रकार। ये हम लोगों ने कनेक्ट कर दिया है। एक एक वायर हम लोगों ने कनेक्ट कर दिया। कनेक्ट करने के बाद में हमारा कनेक्टर कुछ इस प्रकार होगा। हमें सबसे पहले इसके लेग्स को लिफ्ट कर लेना है, कुछ इस प्रकार लिफ्ट करना है। अब मुझे सबसे पहले बेल चाइम का एक वायर मुझे पुश करना है और सिंपली लेग को पुल कर देना है और फिर नेक्स्ट वायर जो होगा नेक्स्ट ग्रूव में जाएगा। फिट करने के बाद में हम लोग इसे अगेन एक लेग को पुश कर देंगे। अब हम लोग इसे पुल करके चेक कर सकते हैं कहीं मैंने लूज फिटिंग तो नहीं किया है। अब मैं दूसरे एंड पे आता हूँ। दूसरे एंड पे मैं बेल वायर के पास के दो वायर होंगे। फर्स्ट वायर को मैं पुश करने के बाद में फिर से अपने लेग को पुल कर दूंगा और सेकंड वायर को पुश करके पुल कर दूंगा। अब मैं पुल करके एक बार चेक कर लूंगा कहीं मेरा कोई वायर लूजली फिटेड तो नहीं है। इससे मैं कंफर्म हो जाऊंगा कि हमारे जैक प्रॉपर लगे हैं। अब मैंने क्यों बेल चाइम के साथ में लगाया है ये मैं बताता हूँ। अब इस कनेक्शन में मुझे बेनिफिट क्या होगा कि अगर मेरा बेल चाइम अगर वर्क कर रहा है तो मेरा RF Module वो वर्किंग रहेगा। अब मैं चेक करता हूँ क्या हमारा बेल प्रॉपर वर्क कर रहा है या नहीं। कनेक्शन करने के बाद में आप देख सकते हो हमारा बेल मॉड्यूल प्रॉपर वर्क कर रहा है। क्यों? क्योंकि हमारा चाइम भी वर्किंग कंडीशन में है। Thank you.